नमस्कार मित्रों, जय सिया राम। मित्रों, आप सभी का मेरे YouTube चैनल विराट ज्योतिष चिंतन में हार्दिक स्वागत है। मित्रों, हमने चर्चा शुरू की थी सूर्य के मिथुन राशि में गोचर की। जो मिथुन संक्रांति है सूर्य की, ये 15 जून 2021 से शुरू होगी और 16 जुलाई तक रहेगी। यानी 15 जून 2021 से लेकर 16 जुलाई 2021 तक सूर्य मिथुन राशि में गोचर करेंगे। तो उसमें मैंने अब तक आपको मेष राशि से लेकर कर्क राशि तक के हाल बता दिए थे कि इन राशि वालों को सूर्य के इस गोचर के क्या प्रभाव देखने को मिलेंगे। आज मैं आगे की कुछ राशियों की बात करूँगा और शुरुआत करूँगा सिंह राशि से। देखिए, सिंह राशि से ग्यारहवें भाव में सूर्य गोचर करेंगे। ये गोचर आपके लिए अत्यंत शुभकारी रहेगा। बस शुरू के एक हफ्ते इस गोचर के प्रभाव से खर्च अधिक रहेंगे दो और दूरस्थ क्षेत्रों की यात्रा भी करनी पड़ सकती है। इस गोचर में आपका व्यक्तित्व निखरेगा, यश, मान, सम्मान, प्रतिष्ठा अर्जित करेंगे। कार्य क्षेत्र में जोश और ऊर्जा से भरे रहेंगे। उच्चाधिकारियों की कृपा दृष्टि रहेगी आप पर। आपके कार्यों की सराहना होगी। इस गोचर में आमदनी के सोर्स मजबूत होंगे। पिताजी का सानिध्य प्राप्त होगा। राजनीति से व व्यापार से जुड़े लोगों के लिए भी वक्त बहुत सफलताकारी रहेगा। किसी नई योजना का शुभारंभ कर सकते हैं। शिक्षा और संतान के लिए भी वक्त अच्छा है। जो विद्यार्थी बाहर एडमिशन लेना चाहते थे वे सफल होंगे। आपके संबंध मजबूत होंगे, मित्रों का सहयोग मिलेगा। दाम्पत्य जीवन भी सामान्य रूप से ठीक ठाक रहेगा। अचानक धन संपत्ति के योग हैं। इस गोचर में भूमि, मकान, वाहन आदि में व्यय या निवेश कर सकते हैं, लेकिन थोड़ी सावधानी के साथ करें। निकट के लोगों की राय अवश्य ले लें। माताजी की हेल्थ को लेकर चिंता खड़ी हो सकती है। अविवाहित लोगों के विवाह संबंध पक्के हो सकते हैं। कुल मिलाकर देखें तो गोचर अच्छा रहेगा। बात कन्या राशि की। कन्या राशि वालों के दशम भाव से सूर्य का गोचर कन्या राशि वालों के कार्य क्षेत्र को मजबूत करने वाला रहेगा। जो भी कार्य क्षेत्र हो आपका, रोजी रोजगार, नौकरी, व्यापार सफलता के योग हैं। किसी नए कार्य को अभी शुरू ना करें, लेकिन विदेश से संबंधित यदि किसी कार्य से जुड़े हैं, इंपोर्ट एक्सपोर्ट आदि से, तो उसमें बहुत सफलता व लाभ मिलेगा। आमदनी के साधन मजबूत होंगे। अचानक से आर्थिक लाभ के भी प्रबल योग हैं। इस गोचर के दौरान आप किसी धार्मिक यात्रा पर भी जा सकते हैं। विदेश जाने के इच्छुक लोगों के लिए भी वक्त अनुकूल है। इस गोचर में अत्यधिक तनाव लेने से बचें व किसी भी प्रकार के वाद विवाद में न उलझें। स्वास्थ्य का भी ख्याल रखें, खासकर 6 जुलाई से लेकर पंद्रह पंद्रह जुलाई तक।
शिक्षा और संतान के लिए भी वक्त सामान्य रूप से ठीक ठाक रहेगा, पर संतान की सेहत का थोड़ा सा ख्याल रखे रहें। भाग्य का सहयोग मिलेगा, संबंधों का दायरा बढ़ेगा। दाम्पत्य जीवन में थोड़े से वैचारिक मतभेद उभर सकते हैं। जल्दबाजी में कोई निर्णय लेने से बचें। क्रोध और अहंकार से भी बचने की आवश्यकता होगी। इस गोचर में आपको कर्जा लेने से भी बचना है। घर परिवार का सहयोग मिलेगा, धन कोष में वृद्धि होगी। उपाय के तौर पर आप किसी मंदिर में सेवा कार्य करें, साधु संतों गुरुजनों का आशीर्वाद लें। बात तुला राशि की। तुला राशि वालों के नवम भाव से सूर्य गोचर करेंगे, पहले से समय बेहतर रहेगा। सरकार से संबंधित कार्यों में लाभ के योग हैं, कार्य क्षेत्र मजबूत रहेगा। 22 जून से 6 जुलाई के बीच कार्य क्षेत्र में थोड़ी सी सतर्कता बरतने की आवश्यकता रहेगी। कामकाजी भागदौड़ भी उस दौरान बढ़ सकती है। 6 जुलाई के बाद आपको कार्य क्षेत्र में लाभ की स्थिति प्राप्त होगी, यश, मान, सम्मान, प्रतिष्ठा बढ़ेगी। घर परिवार में थोड़े संयमित रहें, क्रोध व अहंकार से बचें, वाणी व्यवहार में संयम रखें। शिक्षा और संतान के लिए वक्त अच्छा रहेगा। जो लोग शोध कार्यों से, रिसर्च कार्यों से जुड़े हैं तो उन्हें बहुत सफलता के योग हैं। धर्म अध्यात्म में रुचि बढ़ेगी। माताजी और पिताजी के स्वास्थ्य को लेकर चिंता बढ़ सकती है। विदेश यात्रा या दूरस्थ यात्रा के भी योग हैं। आमदनी बढ़ेगी, अचानक धन प्राप्ति के भी योग हैं। बड़े भाई बहनों से लाभ के भी योग हैं। दाम्पत्य जीवन में आपको संयमित रहना है, वाद विवाद तकरार से बचना है। भूमि, मकान, वाहन से संबंधित कार्यों में सफलता के योग हैं। सतनजा का दान करें और गुरुजनों का आशीर्वाद लें, उनकी सेवा करें। और बात करेंगे वृश्चिक राशि। वृश्चिक राशि वालों के लिए सूर्य अष्टम भाव से गोचर करेंगे, इसलिए कार्य क्षेत्र में थोड़ा संभल कर सावधानी से कार्य करने की आवश्यकता होगी। उच्चाधिकारियों से संबंध अच्छे रखें। इस गोचर में आपको भाग्य का भी सहयोग मिलेगा, लेकिन पिताजी के साथ संबंध अच्छे रखें, उनके स्वास्थ्य का ध्यान रखें। शिक्षा व संतान के लिहाज से वक्त बहुत सपोर्टिव नहीं है। संतान की शिक्षा व स्वास्थ्य का बहुत ध्यान रखना पड़ेगा। दाम्पत्य जीवन में तनातनी के प्रबल योग हैं। वाणी और व्यवहार संयमित रखें। पार्टनरशिप में कार्य कर रहे हैं तो उसमें भी बहुत सावधानी रखने की आवश्यकता होगी। घर, मकान, वाहन, प्रॉपर्टी से जुड़े मुद्दों में सफलता मिलेगी। घर वालों का भी थोड़ा सा सपोर्ट रहेगा। इस गोचर में आलस्य से बचें, कार्यभार अधिक रहेगा, इसलिए तनाव से भी बचें।
वाद विवाद से दूरी बनाए रखें। उपाय के तौर पर आप श्री हनुमान चालीसा का नियमित पाठ कर सकते हैं, इससे नकारात्मकता दूर होगी। मित्रों, शेष बची चार राशियों का फल मैं कल के वीडियो में आप बतलाऊँगा। फिलहाल तो मैं अपनी वाणी को यहीं विराम देता हूँ। मिलेंगे कल के वीडियो में, तब तक आप सभी को जय जय सिया राम। नमस्कार।